nagpur शहर में ट्रक चोरी की गैंग सक्रिय होती हुई दिखाई दे रही है। ताज्जुब की बात तो यह है कि ट्रक चोरी के मामले कलमना थाना क्षेत्र में देखने को मिले, जहां बड़े ही शातिर तरीके से चोर कार से उतरते हैं और चंद मिनटों में ही माल सहित ट्रक चोरी हो जाता है। ट्रक और लोहा सहित चवालीस लाख रुपए का माल चोरी होने से पुलिस भी सकते में आ गई है। आइए जानते हैं, चलिए क्या है आखिर ये पूरा मामला।
सिटी में ट्रक चोरों की गैंग कार में घूमकर वारदातों को अंजाम दे रही है, जिसका जीता जागता उदाहरण देर रात कलमना थाना क्षेत्र में देखने को मिला। पुलिस ने मिनी माता नगर निवासी रमाशंकर राम कुमार पाल की शिकायत पर मामला दर्ज किया है। रमाशंकर ट्रांसपोर्ट व्यवसायी रोहित मिश्रा के यहाँ काम करता था। बुधवार की रात उसने अपना ट्रक क्रमांक M H forty B G nine two six seven पर महालगांव कापसी की जिंदाल कंपनी से 30 टन लोहा लोड किया। रात ज्यादा हो गई थी, इसलिए वह सुबह ही निकलने वाला था। सूर्यनगर के भारत पेट्रोल पंप के सामने उसने ट्रक खड़ा किया और घर में सोने चला गया। देर रात एक सफेद रंग की कार ट्रक के पास रुकी, उसमें से एक चोर बाहर निकला और कुछ सेकंड में ही आसपास देखने के बाद वह सीधे ट्रक पर चढ़ गया और महज दो मिनट के भीतर ही ट्रक चालू कर रफू चक्कर हो गया। आपको बता दें कि ट्रक और लोहा सहित करीब 44 लाख रुपए का माल गायब हो चुका था। दरअसल पेट्रोल पंप पर लगे सीसीटीवी कैमरों की फुटेज खंगालने पर इस पूरी घटना का पता चला है। फिलहाल पुलिस आगे की तफ्तीश कर रही है। INBCN NEWS के लिए वीडियो जर्नलिस्ट अखिलेश भारद्वाज के साथ रूपा पंडित की रिपोर्ट।